तो हाय एवरीवन, कैसे हो सभी के सभी? स्वागत करता हूं आप सभी का। मेरा नाम है प्रशांत, आप सभी का अपना Prashant bhaiya, और आज आप सभी के लिए पूरे जोश के साथ लेकर आ गया हूं Life Processes के सारे के सारे एनसीईआरटी के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस और उसके सॉल्यूशंस। तो सबसे पहले तो भैया एनसीईआरटी की जो हमारी प्यारी प्यारी सी किताब है जो कि तुम्हारे कोने में पड़ी रहती है, उसको जरा लाओ और उसके जो एनसीईआरटी की जो एक्सरसाइजेस हैं उनके खोल के बैठो। और देखो मैं पहले चैप्टर के ऑलरेडी करा चुका हूं जो कि था हमारा केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, वो आपने लेक्चर देख लिया होगा, नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वो भी देख लेना। अब इस चैप्टर के जितने भी एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं वो इंपॉर्टेंट हैं। क्यों इंपॉर्टेंट है भैया, क्या जरूरत है करने की? क्योंकि देखो आप किसी भी बोर्ड एग्जाम को उठाकर देखना, प्रीवियस ईयर के अंदर जो एनसीईआरटी के क्वेश्चंस है ना वो डायरेक्टली आपके एग्जाम में उठ के आते हैं। तो इसको कैसे छोड़ के जाओगे, और अगर छोड़ के जाओगे तो बड़ा पछताओगे, बड़ा पछताओगे, वो तो आपको पता ही है, ठीक है। तो सारे के सारे क्वेश्चंस को करते हैं, एकदम डिटेल में समझते हैं। बट उससे पहले पहला सवाल तो मेरा तुमसे वही है कि भाई जोश मीटर कैसा है, एनर्जी कैसी है, ताकत कैसी है? जोश मीटर कमेंट कर दो यार जल्दी से फटाफट से। और देखो एक दो चीज मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली हमारी चीज है वन शॉट। देखो one shot lecture आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिल जाएंगे, वो आपको जाके देख लेना है। मैंने Life Processes को दो घंटे से कम समय के अंदर पूरे Life Processes को पढ़ाया है और मैं दावे से बोल सकता हूं यूट्यूब का one of the best Life Process का लेक्चर हमने पढ़ाया है इस चैनल के ऊपर। और मुझे बोलने की जरूरत नहीं, आप खुद जाकर देखकर बता सकते हो या फिर किसी भी अपने सीनियर से पूछ लेना, वो तुम्हें बता देगा, ठीक है। तो पहली चीज आपने one shot lecture देखा होना चाहिए, तभी आज के क्वेश्चंस आपको समझ आएंगे। उसके अलावा इसके जो नोट्स हैं वो नोट्स आपको टेलीग्राम पे मिलेंगे, टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में है, वो भी आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। ये दो चीजें थी। अब हम फटाफट से बढ़ रहे हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। कम समय के अंदर सारे क्वेश्चंस को डिटेल में समझेंगे। अपनी आंख, अपना कान और अपना दिमाग खोल के बैठना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल लाइन के साथ। लाइन कुछ इस प्रकार है कि ठुकराया था जिन्होंने, ठुकराया था जिन्होंने मुझे मेरा वक्त देखकर, ऐसा वक्त लाऊंगा, वादा है मेरा, ऐसा वक्त लाऊंगा कि उन्हें मिलना पड़ेगा मुझसे अपॉइंटमेंट लेकर, ठीक है। तो इस मोटिवेशनल लाइन के साथ स्टार्ट करते हैं। एनसीईआरटी सबने खोल ली होगी। पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन। तो क्वेश्चन देखते हैं स्क्रीन के ऊपर। Kidney in human being are part of the system for, किस सिस्टम का पार्ट होती है किडनी, आपको वो बताना है। जल्दी से बताएंगे, बड़ा सिंपल सवाल है ये तो, किसी ने भी अगर किडनी के बारे में थोड़ा बहुत भी पता होगा वो भी बता सकता है। किडनी का काम क्या होता है बताओ, जल्दी बताओ, बताओ बताओ बताओ। फिल्टर करना, फिल्टर करना। किडनी क्या करता है, आपके यूरिन को फिल्टर करता है, उसको स्टोर करता है। तो ध्यान रखना जो किडनी का काम है वो है फिल्टरिंग। मतलब ये कहां पर आता है, ये आता है आपका एक्सक्रीशन में। Yes, very simple, excretion topic के अंदर हम किडनी के बारे में पढ़ते हैं, वो तो ऑब्वियस सी बात थी। चलिए बहुत बढ़िया, अगला देखते हैं। अगला जो हमारा सवाल है वो है xylem in plants are responsible for.
जाइलम जो होते हैं वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? याद करो, थोड़ी सी नाइन्थ क्लास की यादें करवाऊं तुम्हें याद, वो तुम्हारी पुरानी जो याद है जो कि तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं है भैया, नाइन्थ तो बहुत बेकार क्लास थी, नंबर भी नहीं आए, थोड़ी यादें याद करो। जाइलम फ्लोएम, जाइलम क्या करता था? वाटर और मिनरल को ट्रांसपोर्ट, और फ्लोएम क्या करता था? फूड को ट्रांसपोर्ट। याद आया पुरानी पुरानी यादों में? ठीक है, तो जाइलम का आंसर होगा transport of water, will be A answer. जिन जिन ने कमेंट के अंदर ए लिखा है कॉन्ग्रेचुलेशंस, खुद के लिए एक बार जोरदार तालियां बजा देंगे भैया। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है autotrophic mode of nutrition requires. Autotrophic, जब भी दिमाग में ऑटोट्रॉफिक आए तो प्लांट को इमेजिन कर लेना, क्योंकि प्लांट खुद का खाना खुद बनाता है। अब वो बेवकूफी वाला सवाल मुझसे मत पूछना वरना पिट जाओगे कि भैया वो ना हमारी मम्मी भी ना भैया खुद का खाना खुद बनाती हैं, तो क्या वो भी ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कर, पिट जाओगे। ये सवाल मत पूछना, ठीक है। बार बार लेक्चर के अंदर ही मैं बता चुका हूं कि ऑटोट्रॉफिक वो होते हैं जो कि नेचुरल रिसोर्सेज से अपना खाना बनाते हैं, जैसे कि प्लांट। तो देखते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर क्या प्लांट को लगता है? बिल्कुल। क्लोरोफिल की जरूरत पड़ती है? बिल्कुल। सनलाइट की जरूरत पड़ती है? बिल्कुल। तो answer will be all of the above. इस पे टिक मारो फटाफट से और आगे बढ़ जाएंगे। फोटोसिंथेसिस का पूरा जो प्रोसेस है एक बार फटाफट से रिकॉल कर लेना। प्रोसेस में क्या होता है? प्लांट के अंदर होता है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल का पहला पहला प्यार कौन है? क्लोरोफिल का प्यार है सनलाइट। जैसे ही वो सनलाइट को देखता है तो सनलाइट की जो एनर्जी होती है उसको ट्रैप कर लेता है, ठीक है, उसको अपने पास रख लेता है, ठीक है, क्योंकि उसका पहला पहला प्यार है। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद अलग-अलग चीजों की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड कैसे लेता है? स्टोमेटा के थ्रू, याद आ रहा है, स्टोमेटा के थ्रू। और अगली चीज होती है पानी। पानी कहां से आता है? रूट्स में से, ठीक है। फोटोसिंथेसिस की वो जो रिएक्शन थी बहुत इंपॉर्टेंट थी। अगले सवाल पे बढ़ते हैं फटाफट से। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है हमारा question number four, breaking down of pyruvate to give carbon dioxide, water and energy takes place in. देखो पहली चीज, मेरा पहला सवाल, पायरुवेट क्या होता है? याद करो रेस्पिरेशन जब तुम पढ़ रहे थे, है ना, क्लास के अंदर तुम्हें नींद आ रही थी थोड़ी थोड़ी, बट तुम पढ़ रहे थे, उसके अंदर तुमने देखा था कि ग्लूकोज होता है, एक सिक्स कार्बन का एक मॉलिक्यूल होता है ग्लूकोज, वो टूटता है, किसके अंदर टूटता है? पायरुवेट के अंदर। पायरुवेट क्या होता है? थ्री कार्बन का एक मॉलिक्यूल होता है। याद आ रहा है कुछ? हाँ। और ये पायरुवेट एरोबिक रेस्पिरेशन के अंदर किसमें टूटता है? एनर्जी, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर। याद आया? याद आया? एरोबिक रेस्पिरेशन के अंदर। और एरोबिक रेस्पिरेशन कहां होती है? एनर्जी कहां रिलीज होती है भैया? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया लगा देंगे, power house of the cell. Ninth class में एक चीज तो तुम्हें सच में याद होगी, है ना, कसम खाओ तुम्हें याद है ना कि mitochondria is the power of the cell. ये सबको याद होता है, किसी बच्चे से पूछ लो, दूर दूर के सबको पता है mitochondria is the power house of the cell. तो भाई जब वो पावर हाउस है तो एनर्जी वहीं तो बनेगी, तो एनर्जी तो वहीं बनती है, ऑब्वियस सी बात है, सबको मालूम है। आंसर will be mitochondria. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं। How are fats digested in our body? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक बार डबल स्टार मार्क कर लेंगे इस सवाल पर, डबल स्टार मार्क कर लो, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके बोर्ड के अंदर। देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो आपको सब करा देते हैं, है ना। हम क्या कराते हैं, हम आपको कराते हैं नेक्स्ट ईयर क्वेश्चंस NYQ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है आपके साल में ये वाला सवाल बिल्कुल आ सकता है, ठीक है, है ना। तो बता देता हूं आपको, इंपॉर्टेंट है। अब देखो फैट कैसे ब्रेक डाउन होता है, पूरा प्रोसेस था। इमेजिन करो मैंने बर्गर खाया तो फैट याद करो कहां पर टूटता है। तो एक आपको साइकिल दिखाता हूं, ये साइकिल बड़ी इंपॉर्टेंट है, I hope ये आपको विजिबल है। बताओ मुझे ये विजिबल है क्या सभी को? विजिबल है, बहुत बढ़िया विजिबल है। ध्यान से देखना, इस साइकिल ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो फैट्स होते हैं ना वो कहां पर सबसे पहले डाइजेस्ट होते हैं, याद करो। देखो हमने खाना खाया, खाना अंदर गया, कहां पर? पेट में, स्टमक में। स्टमक से कहां जाता था? स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन के बाहर दो गुंडे खड़े थे, कौन थे गुंडे? याद करो, मैंने आपको समझाया था कौन कौन थे। एक थे लिवर, एक था पेनक्रियास। लिवर ने क्या करा? लिवर ने बाइल जूस दिया था। बाइल जूस ने दो काम करे थे, याद करो। एक तो जो एसिडिक फूड था उसको एल्कलाइन बनाया था, और दूसरा क्या था? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। जो फैट्स के बड़े बड़े ग्लोब्यूल्स थे उसको ब्रेक डाउन करा, किसके अंदर? Emulsification of fat, emulsified fat के अंदर, ठीक है। पहला स्टेप तो ये है, फैट आया, कैसे हुआ? बाइल जूस की मदद से छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर टूट गया। अब याद करो उसके बाद एक, एक एंजाइम था जो कि पेनक्रियाज ने दिया था, एंजाइम का नाम था लाइपेस। याद आ रहा है? याद आ रहा है? लाइपेस। लाइपेस क्या करता था? लाइपेस क्या करता था? लाइपेस ना जो छोटे छोटे फैट्स के मॉलिक्यूल्स थे ना उनके साथ भी लड़ाई लड़ता था और उनको तोड़ देता था, ब्रेक डाउन कर देता था, ठीक है। और फाइनल डाइजेशन पता है कहां पर होता है? फाइनल डाइजेशन होता है हमारा इंटेस्टाइन के अंदर, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, जहां पर आपका जो फैट्स था ना वो टूट जाता है किसके अंदर? फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के अंदर, ठीक है। तो तीन स्टेप की साइकिल है, बहुत इंपॉर्टेंट है फैट्स के ब्रेकडाउन की, याद रखना। फैट्स हमारा स्टार्ट होता है लिवर से, फिर पेनक्रियास का रोल होता है, फिर तीसरा काम होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का। स्मॉल इंटेस्टाइन अल्टीमेटली उसको तोड़ देती है, जैसे फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल के अंदर। बस ये पूरी साइकिल है, ये साइकिल अपने दिमाग के अंदर रख लेना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I hope ये क्लियर हो गया, ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। भैया लिखने का टाइम दो, देखो मैं आपको एक चीज बता देता हूं, नोट्स में आपको दे दूंगा तो लिखने की जरूरत नहीं है, अभी आप कॉन्सेप्ट समझो, नोट्स में टेलीग्राम पे डाल दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कॉन्सेप्ट पूरा समझ गया, थ्योरी आपको लिखी हुई यहां पर मिल जाएगी, थ्योरी लिखी हुई मिल जाएगी। अगर कोई पूछे कि फाइनल ब्रेकडाउन ऑफ फूड कहां पर होता है, तो याद रखना हमेशा वो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, याद रखेंगे पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, चलो अगला सवाल, what is the role of saliva in digestion of food? Saliva क्या करता है? याद करो, याद करो, सलाइवा के अंदर एक एंजाइम होता है, कौन सा एंजाइम था भैया? भैया सलाइवरी अमाइलेस। क्या करता था? क्या करता था? जितनी भी कॉम्प्लेक्स शुगर थी, जितनी भी कॉम्प्लेक्स शुगर थी, कॉम्प्लेक्स शुगर थी, उनको क्या करता था? तोड़ देता था, है ना, तोड़ देता था सिंपल शुगर के अंदर, मतलब माल्टोज के अंदर। याद है? याद है? किस किस को याद है? ये करता था ना, बहुत बढ़िया। तो आंसर देख लेंगे फटाफट से, इसका आंसर देखेंगे, जल्दी आ जाओ।
स्टार्च, स्टार्च जो होता है उसको किसके अंदर तोड़ता है? माल्टोज के अंदर तोड़ता है। किसके अंदर तोड़ता है? माल्टोज के अंदर तोड़ता है। इस बात को याद रखना है आपको। तो सलाइवा का सबसे इंपॉर्टेंट काम है सलाइवरी एमाइलेज। सलाइवरी एमाइलेज क्या करता है? कॉम्प्लेक्स शुगर को सिंपलर शुगर के अंदर तोड़ देता है, यानी स्टार्च को माल्टोज के अंदर तोड़ देता है। क्या ये बात समझ आई? समझ आई? और जोश मीटर कम तो नहीं हुआ ना? हाँ ठीक है, जोश मीटर हाई रखना है, ठीक है, जोश मीटर हाई रखना है। अगला सवाल देखते हैं फटाफट से, क्वेश्चन नंबर सेवन। अब what are necessary conditions for, ये फॉर है और नहीं है बेटा, ये है for, for autotrophic nutrition and what are its by products. बताएं, बताएं। वेरी सिंपल, वेरी सिंपल। क्या क्या चीजों की रिक्वायरमेंट होती है ऑटोट्रॉफिक? मैंने बोला था जब भी ऑटोट्रॉफिक का कोई भी सवाल आए तो याद करना प्लांट। प्लांट को क्या क्या चीजों की रिक्वायरमेंट होती है? तो सबसे पहले क्या होता है? प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल। भैया क्लोरोफिल चाहिए, अगर ग्रीन प्लांट नहीं है यानी वो फोटोसिंथेसिस नहीं करेगा। अगला देखते हैं provision of supply of water. पानी चाहिए भैया, पानी बड़ा जरूरी। मैंने आपको बताया था क्लोरोफिल सनलाइट दोनों के बीच में है प्रेम। क्लोरोफिल सनलाइट को बोलता है, सनलाइट उसकी तरफ आ जाती है, फिर वो पानी ढूंढते हैं, फिर वो कार्बन डाइऑक्साइड ढूंढते हैं। ये सब मिलकर फोटोसिंथेसिस होता है। फोटोसिंथेसिस से एनर्जी बनती है और साथ साथ में एक बाय प्रोडक्ट बनता है जिसका नाम है क्या? ऑक्सीजन। और वही ऑक्सीजन से हम जिंदा हैं। तो प्लांट को एक बार धन्यवाद देना तो बनता है क्योंकि उसी की मदद से हम जिंदा हैं। ठीक है, ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं जल्दी से, जल्दी से, है ना। बहुत बढ़िया। देखो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको बायोलॉजी इंटरेस्टिंग लगती है, केमिस्ट्री बोरिंग लगती है, बट भाई केमिस्ट्री देखो बहुत जरूरी है। केमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि केमिस्ट्री ने आपको जिंदगी का सबसे बड़ा सच सिखाया। केमिस्ट्री ने आपसे बोला कि इंतजार करो, इंतजार करो, रंग बदलेगा, चाहे फिर वो केमिकल कंपाउंड्स हो या फिर आपके दोस्त हो, रंग सबका बदलता है दोस्त। ठीक है, तो जो आपकी केमिस्ट्री होती है वो तो आपको यार जीवन का सच सिखाती है। बायोलॉजी भी इंपॉर्टेंट है बट केमिस्ट्री ने तो देखो आपको सच्चाई सिखाई, तो केमिस्ट्री ढंग से पढ़ेंगे। चलो अगला question, what are the difference between aerobic and anaerobic respiration? Name some organisms that use anaerobic respiration. देखो एनाएरोबिक रेस्पिरेशन कौन सा ऑर्गेनिज्म यूज करता है, तो सबसे पहले आपके दिमाग में आ जाना चाहिए था यीस्ट, है ना, याद आया, याद आया यीस्ट, हाँ ये तो हमारे दिमाग में। अब डिफरेंस क्या है, डिफरेंस क्या है, बहुत सारे डिफरेंस है। एरोबिक के अंदर ऑक्सीजन होता है, एनाएरोबिक के अंदर या तो ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं होता या तो लैक ऑफ ऑक्सीजन होता है। बहुत सारे डिफरेंस है, तो एक एक करके डिफरेंस देख लेते हैं। आ जाओ फटाफट, जल्दी आओ। देखो आप टेबल के फॉर्म में भी याद कर सकते हो, बट यहां पर मैं टेबल के फॉर्म में आंसर्स को नहीं लिखकर आया हूं ताकि आपको और डीपली समझ आए। ठीक है, देखो पहली चीज है रिक्वायरमेंट ऑफ ऑक्सीजन। किसमें ज्यादा ऑक्सीजन जरूरत है बोलो? एरोबिक के अंदर। एरोबिक रेस्पिरेशन के अंदर बहुत ज्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, जबकि एनाएरोबिक के अंदर या तो कम या तो बिल्कुल ना ऑक्सीजन हो तो भी एनाएरोबिक रेस्पिरेशन हो जाता है। अगला है एनर्जी यील्ड। याद रखना, याद रखना, जो आपका एरोबिक रेस्पिरेशन होता है उसके अंदर एनर्जी जो निकलती है ना वो बहुत हाई मात्रा में निकलती है, बहुत हाई एनर्जी निकलती है, जबकि एनएरोबिक रेस्पिरेशन में एनर्जी बहुत कम निकलती है, बहुत लो एनर्जी निकलती है। ठीक है, ये दूसरा पॉइंट हो गया। अगला पॉइंट देखेंगे, अगला पॉइंट है एंड प्रोडक्ट। एंड प्रोडक्ट क्या होते हैं, याद करो, याद करो। एरोबिक रेस्पिरेशन में एक टेबल दिखाई थी, उस टेबल में एरोबिक के अंदर क्या था, एंड में निकल रहा था energy plus carbon dioxide plus water. याद आया, याद आया? हाँ। और एनएरोबिक में क्या निकल रहा था, एक एनारोबिक था जिसके अंदर इथेनॉल बन रहा था और दूसरे के अंदर लैक्टिक एसिड बन रहा था। तो याद रखेंगे, याद रखेंगे लैक्टिक एसिड, इथेनॉल, ये किसके अंदर बनते हैं, ये बनते हैं आपके एनारोबिक के अंदर, जबकि एरोबिक के अंदर बनते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और water. Clear, clear, very important, very important. ठीक है, अगला देखते हैं organisms that use anaerobic respiration, yeast, bacteria and some types of fungi. ये तो हमें ऑलरेडी पता ही है। ठीक है, क्लियर, इतना समझ आया, इतना समझ आया? क्या कोई समस्या है यहां तक? सिंपल क्वेश्चन था, डिफरेंस पे है, डिफरेंस पे सवाल बार बार आ जाता है, तो इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क कर लेना क्योंकि इस पे भी सवाल आपके एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, चलो अगला सवाल, how are alveoli design to maximise exchange of gases? बताएं भाई, सोचो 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 कैसे करेंगे। अरे भैया एल्वोलाई क्या होता था, याद कर, एल्वोलाई क्या होता था? एल्वोलाई आपके लंग के अंदर होता था, एक बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता था, ऐसा ना एक बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता था, याद है कुछ, याद है कुछ? बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता था, किस किस को याद है, है ना? और इसके अंदर क्या होता था, इसके अंदर ना बहुत सारी क्या होती थी, ब्लड वेसल जाती थी, ब्लड वेसल होती थी इसके अंदर से, याद आया, याद आया। और उसके अंदर होता क्या था कि जो ब्लड के अंदर, जो ब्लड के अंदर आपका कार्बन डाइऑक्साइड था, जो ब्लड के अंदर आपका कार्बन डाइऑक्साइड था, वो तो कहां चला जाता था, वो तो कहां चला जाता था, वो तो अंदर चला जाता था, है ना। और जो ऑक्सीजन हमने लिया है वो ऑक्सीजन ब्लड के अंदर चला जाता था, यही था, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो जाता था, यही था। तो एल्वोलाई तो सबको याद है, एल्वोलाई याद रहनी चाहिए। अब क्वेश्चन देखते हैं, how are alveoli design to maximise exchange of gases. देखो बेसिकली दो पॉइंट होते हैं, दोनों पॉइंट आपको याद रहने चाहिए। पहला पॉइंट है एल्वोलाई आर थिन वॉल्ड, ध्यान से देखना, थिन वॉल्ड मतलब मान लो एल्वोलाई है, इसकी जो वॉल है ना ये बहुत पतली है, इससे क्या होगा, जितनी पतली वॉल उतनी आसानी से गैसेस का एक्सचेंज। अगर वॉल इतनी मोटी है तो क्या गैस एक्सचेंज होंगी? नहीं होंगी, नहीं होंगी। आपके घर के सामने आपने देखा होता बहुत सारे घर के अंदर या खिड़की के अंदर एक जाली का दरवाजा लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है? ताकि गैस अंदर बाहर हो सके, एयर आ सके, है ना। और एक कांच का दरवाजा लगाया जाता है, वो क्यों लगाया जाता है? ताकि एयर अंदर बाहर ना हो सके। समझ पा रहे हो? सिमिलरली एल्वोलाई की जो वॉल होती है बहुत थिन होती है, क्यों? ताकि गैस एक्सचेंज हो सके। दूसरा पॉइंट क्या है? Alveoli has balloon like structure, hence provide maximum surface area. याद रखना बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता है तो जो सरफेस एरिया देता है वो मैक्सिमम होता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए। दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और एल्वोलाई की वर्किंग कैसे है वो तो आपको पता ही है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, what would be consequence of deficiency of haemoglobin in our body. ठीक है, अब देखो एक सिस्टम समझाता हूं आपको, ठीक है, एक प्रेम कहानी आपको समझाता हूं। वो प्रेम कहानी समझोगे तो इस क्वेश्चन का आंसर बड़ी आसानी से दे दोगे, बहुत सिंपल है। देखो प्रेम कहानी कुछ इस प्रकार है कि एक लड़का हुआ करता था हीमोग्लोबिन। कौन था भैया? हीमोग्लोबिन, ठीक है। उसका प्यार था किससे? ऑक्सीजन से, ठीक है, ऑक्सीजन से। पर ऑक्सीजन उसको उतना भाव नहीं देता था, तो हीमोग्लोबिन जब भी ऑक्सीजन को देखता था तो बोलता था यार ऑक्सीजन मेरे पास आ, ठीक है, क्योंकि हीमोग्लोबिन का बहुत ज्यादा प्यार था ना ऑक्सीजन से। तो ये आप कहानी समझे, अब ध्यान से समझना, ध्यान से समझना, हमारे ब्लड में होता है हीमोग्लोबिन, ठीक है। अब हीमोग्लोबिन जैसी ऑक्सीजन को देखता है तो ऑक्सीजन को अपनी तरफ बुला लेता है, ठीक है। अब किसी की बॉडी में इमेजिन करो अगर हीमोग्लोबिन ही कम है, मतलब ये आशिक आदमी ही कम है, तो अगर ये कम है तो ऑब्वियस सी बात है ऑक्सीजन भी कम होगा, क्योंकि भाई इसका प्यार है ऑक्सीजन। अब यही नहीं होगा यहां पर तो ऑक्सीजन भी नहीं होगा यहां पर, समझ पा रहे हो। और अगर ब्लड में ऑक्सीजन नहीं होगा तो क्या होगा, बहुत ज्यादा वीकनेस होगी हमें, वो जो हमारा प्रोसेस होता है रेस्पिरेशन का वो प्रोसेस नहीं हो पाएगा, क्योंकि रेस्पिरेशन कैसे होता है, ऑक्सीजन की मदद से होता है, और किसकी मदद से होता है भाई? अरे यार ग्लूकोज ऑक्सीजन मिलकर ही तो एनर्जी बनाते हैं। तो अगर ऑक्सीजन ही नहीं होगा तो रेस्पिरेशन नहीं होगा, तो बॉडी के अंदर वीकनेस होगी, ठीक है। तो जब भी किसी को वीकनेस होती है तभी डॉक्टर बोलते हैं कि यार जाओ और अपना हीमोग्लोबिन चेक कराओ, इस वजह से, ठीक है। तो ये कहानी याद रखेंगे, हीमोग्लोबिन का पहला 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 ऐसे एग्जाम के अंदर लिख के नहीं आना, कभी तुम लिख के आ रहे हो खुद भी पिट रहे हो मुझे भी पिटवाओगे, ठीक है। तो आंसर देखेंगे फटाफट। Due to deficiency of hemoglobin in the blood, its oxygen carrying capacity decreases. As a result, uh, as a result, production of energy by oxidation will become slower. याद रखना जो एनर्जी प्रोडक्शन है वो धीमा हो जाएगा, बस इतना सा है, क्लियर है। आ गया, आ गया, चलो भैया आगे बढ़ते हैं फटाफट से, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है describe the role, describe the role of क्या है, डबल सर्कुलेशन। चलो बताओ भाई, सोचो, मैं एक मिनट में पानी पी लेता हूं जब तक तुम सोचो, जल्दी जल्दी जल्दी। बढ़िया, देखो डबल सर्कुलेशन क्या होता है, प्रोसीजर समझ लेना। प्रोसीजर आपको मैं बता देता हूं। हार्ट के अंदर खून जो है वो दो बार जाता है। कैसे जाता है, जैसे इमेजिन करो, इमेजिन करो यह है आपका लंग्स, ठीक है, यह है आपका लंग, ठीक है, और यह है आपका हार्ट। हार्ट के होते हैं अपने चार चैम्बर, है ना, हार्ट के होते हैं अपने चार चैम्बर, और यह है आपकी बॉडी, यह है आपकी बॉडी, ठीक है। इमेजिन कर लो। चलो अब देखते हैं, देखो क्या होगा। लंग से क्या होगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा, आया हार्ट के लेफ्ट साइड में आया, आता है, यही होता है। कहां से आता है, लंग से, लंग से आ रहा है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, कहां पर आया, लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में आया। अब लेफ्ट साइड से वो नीचे गया, नीचे से होकर वो पंप हुआ और पंप होकर वो कहां पर चला गया, बॉडी के अंदर चला गया, ठीक है। अब बॉडी के अंदर रेस्पिरेशन हुआ, रेस्पिरेशन से वो जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो डीऑक्सीजनेटेड बना, कार्बन डाइऑक्साइड निकली ना, ठीक है। अब ये जो ब्लड है ये वापस से जाएगा हार्ट के अब राइट चैम्बर की तरफ, कहां पर, राइट चैम्बर की तरफ, ठीक है। अब ये राइट चैम्बर में गया, अब राइट चैम्बर से वापस से पंप होगा, पंप होकर जाएगा कहां पर, लंग्स की तरफ। समझ पाए?
समझ पाए? तो इस पूरी साइकिल के अंदर हार्ट में ब्लड कितनी बार गया? दो बार। और उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं डबल सर्कुलेशन, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है ना, जो ब्लड है ना वो हार्ट के अंदर दो बार आ रहा है। अब क्वेश्चन क्या पूछा है, पहले तो बोला है डिस्क्राइब करो डबल सर्कुलेशन होता क्या है, वो तो हमने डिस्क्राइब कर दिया। अभी बताऊँगा कि हमें लिखना कैसे है, मैं आपको समझा रहा हूँ अभी, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखो, वाई इज इट नेसेसरी, जरूरी क्यों है, क्यों दो दो बार ब्लड लाए? क्योंकि ये प्रोसेस बहुत जरूरी है, क्योंकि एज अ ह्यूमन हमें ना बहुत ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, है ना। तो डबल सर्कुलेशन से क्या होता है, देखो ऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग-अलग रहता है और बार-बार ब्लड पंप हो सकता है, जिससे कि हमारी जो एनर्जी है ना, एनर्जी वो बार-बार इंक्रीज होती रहती है, ठीक है। तो इसका आंसर देखते हैं फटाफट से। पहली चीज तो है blood flow in heart. Blood flow कैसे होता है वो मैंने आपको समझा दिया है, आप यहां से पढ़ भी सकते हो। Deoxygenated blood enters the right atrium from the body through the vena cava. ये सारी टर्म्स याद रखना, वीना कावा क्या होता है, है ना, ऑरिकल, ये सारी जितनी भी है ना हमारी ऑरिकल, वेंट्रिकल, ये सब हमें याद रखनी है। हार्ट के अंदर टर्म्स मत भूलना। हार्ट इंपॉर्टेंट पता है क्यों होता है, क्योंकि बच्चे ना टर्म्स भूल जाते हैं, नाम भूल जाते हैं, एट्रियम भूल जाते हैं, वेंट्रिकल, मतलब ऐसी चीजें मत करना, ये गलतियाँ मत करना, ठीक है। From vena cava then it moves to the right ventricle and is pumped to the lung via pulmonary artery. Pulmonary artery के थ्रू वो कैसे चला जाता है, लंग में। अब लंग से वापस आएगा लेफ्ट साइड में, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके वापस आएगा ना, तो oxygenated blood returns to the left atrium from lungs through pulmonary veins, ठीक है, वेन्स। एक चीज याद रखना, एक चीज याद रखना, आर्टरी और वेन्स में कभी भी कंफ्यूज हो तो आर्टरी का पहला वर्ड क्या होता है, पहला वर्ड होता है ए। तो याद रखना ए से एक और शब्द होता है अवे। तो आर्टरीज हमेशा ब्लड को अवे लेके जाएँगी हार्ट से, आर्टरीज ब्लड को हार्ट से दूर लेके जाएँगी, अवे लेके जाएँगी, जबकि वेंट्रिकल हमेशा उसकी तरफ लेके जाएगा, समझ पाए, टुवर्ड्स लेके जाएगा। इस बात को हमें याद रखना है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर है, <clears throat> I hope ये क्लियर हो गया होगा, है ना। आगे बढ़ते चलिए, और वाई का रीजन क्या है कि जरूरत क्या है उस चीज की, जरूरत आपको मैंने बता दिया है, क्योंकि इस सिस्टम से जो हमारी एनर्जी एफिशिएंसी है वो इंक्रीज होती है। आगे देखते हैं, what are the difference, what are the difference between transport of material in xylem and phloem. बताओ भाई, बताओ भाई। देखो एक चीज याद रखना, अगर तुम स्कूल के अंदर यूनिट टेस्ट दे रहे हो, चाहे तुम बोर्ड एग्जाम दे रहे हो, बायोलॉजी में स्पेशली अपने आंसर्स को बड़ा बड़ा लिखो, <clears throat> ठीक है। याद रखना बायोलॉजी के अंदर अपने आंसर्स को बड़ा बड़ा लिखो। कुछ बच्चे बोलते हैं भैया वो पेज जो है ना वो भर जाएगा, अरे भरने दो, स्कूल ने तुम्हें पूरे साल भर लूटा, स्कूल ने तुम्हें पूरे साल भर लूटा, अब तुम्हारी बारी है लूटने की, लूटो ना। एक शीट लो, दो शीट लो, अगल बगल वाले भी टेंशन में आ जाए यार इसने ऐसा क्या लिख रहा है। तुम लिखो, हर आंसर के बाद दो लाइन छोड़ो, तीन लाइन छोड़ो, गैप गैप ले लेके लिखो, है ना, पर पूरा पूरा आंसर लिखो, छोड़ना नहीं है, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखते हैं, what are the difference between transport of material in xylem and phloem. Xylem and phloem में डिफरेंस क्या है? सिंपल सी बात है, जाइलम क्या करता है, पानी को फ्लो करवाता है, मिनरल्स को फ्लो कराता है। फ्लोएम क्या करता है, फूड को। और एक और चीज बताता हूं, जाइलम का जो मूवमेंट है ना वो हमेशा रूट से कहां पर होता है? ऊपर की तरफ होता है। जो रूट्स हैं, रूट से पानी कहां जाता है? ऊपर जाता है और पूरी बॉडी के अंदर चला जाता है, लीव्स तक चला जाता है। जबकि, जबकि याद रखना जो आपका जो फ्लोएम होता है ना, उसका मूवमेंट ना यूनिडायरेक्शनल नहीं होता, सिर्फ एक डायरेक्शन में नहीं होता, उसका मूवमेंट हर डायरेक्शन में होता है, ऊपर नीचे राइट लेफ्ट हर जगह। क्योंकि खाना कहां बन रहा है? देखो खाना तो बन रहा है लीफ में, खाना तो बन रहा है लीफ में। अब इस लीफ से हमें खाने को हर जगह लेके जाना है, यहां भी लेके जाना है, यहां भी लेके जाना है, यहां भी लेके जाना है। कौन लेके जाएगा? भैया फ्लोएम लेके जाएगा, और कौन लेके जाएगा? बस सिंपल। तो याद रखेंगे डिफरेंस है। पहला difference, xylem tissue helps in transport of water mineral, और ये क्या करता है? ये फूड के ट्रांसपोर्ट में मदद करता है। दूसरा, water is transported upward from roots to all other parts, याद रखना नीचे से ऊपर जाता है, यूनिडायरेक्शनल है, जबकि ये होता है बाई डायरेक्शनल, ये हर जगह पर जा सकता है। फूड जो है वो ऊपर भी जाएगा नीचे भी जाएगा, हर डायरेक्शन में जाएगा। याद रहेगा, याद रहेगा। ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। I guess अब हम आखिरी क्वेश्चंस की तरफ बढ़ रहे हैं। आखिरी क्वेश्चन है, compare the functioning of alveoli in the lung and nephron in the kidney with respect to their structure and functioning. अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि भैया, अ, डायग्राम तो हम याद कर लेते हैं, बट वो नेफ्रॉन जो है ना भैया वो डायग्राम कभी याद नहीं हो पाया। देखो मैं आपको क्या सजेस्ट करूंगा, मैं आपको ये सजेस्ट कर सकता हूं, कोशिश करो नेफ्रॉन याद कर लो। मैं आपको झूठ नहीं बोलूंगा कि नेफ्रॉन नहीं पूछा जा सकता, आपके एग्जाम के अंदर, स्कूल के एग्जाम के अंदर तो कुछ भी पूछ सकते हैं, हाफ ईयरली में पूछ लेंगे नेफ्रॉन, क्या करोगे, क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर तो है ना नेफ्रॉन, तो पूछा जा सकता है। तो नेफ्रॉन का जो डायग्राम है उसकी प्रैक्टिस भी कर लेना, ठीक है। इस क्वेश्चन के अं-, अंदर हमसे डायग्राम नहीं पूछा गया है, ठीक है, हमें बस फंक्शनिंग में डिफरेंस बताना है। एल्वोलाई का फंक्शन आपको पता है, एल्वोलाई क्या करता है, गैसेस के एक्सचेंज में काम करता है, ये करता है। नेफ्रॉन क्या करता है, फिल्टर करता है। क्या करता है, आपका जो ब्लड आया है उस ब्लड को फिल्टर करता है और जो वेस्ट है उस वेस्ट को ट्रैप कर लेता है, यही करता है। तो चलो एक एक करके डिफरेंस देखते हैं। पहला डिफरेंस स्ट्रक्चर में डिफरेंस देखते हैं। टाइनी बैलून लाइक स्ट्रक्चर, किसका, एल्वोलाई का। तो याद रखेंगे एल्वोलाई तो टाइनी बैलून लाइक स्ट्रक्चर है, तो मैं बहुत बार बता चुका हूं। नेफ्रॉन कैसा होता है, नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर होता है ट्यूबुलर स्ट्रक्चर, ट्यूब जैसा था ना, याद आया, वो ऐसे बोमन कैप्सूल होती थी, बोमन कैप्सूल से ऐसे ट्यूब निकल के जाती थी, ऐसे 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 ऐसे, याद आया। हाँ, तो नेफ्रॉन कैसा है, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है। बहुत बढ़िया। अगला देखते हैं, walls contain extensive network of blood capillaries. Alveoli के अंदर बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज हैं क्योंकि गैस को एक्सचेंज करना है। यहां पर क्या होता है, made of glomerulus Bowman capsule, Bowman capsule से बना होता है। याद है नेफ्रॉन, नेफ्रॉन का डायग्राम, एक मिनट एक मिनट, हाँ अब ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है, बीच में I guess, अ, कुछ ब्लैक स्क्रीन वगैरह आ गई थी, हाँ अब ठीक है ना बेटा, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, डन डन डन, ठीक है। सुनो, हाँ तो, अ, क्या बता रहा था मैं, नेफ्रॉन, नेफ्रॉन जो है किससे बना होता है, ग्लोमेरुलस, बोमन कैप्सूल, याद आया बोमन कैप्सूल, बहुत बढ़िया। अगला देखते हैं फंक्शन क्या है। फंक्शन है इसका site of gaseous exchange, gases का एक्सचेंज करना, इसका क्या फंक्शन है, इसका फंक्शन है ब्लड में से जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है उस वेस्ट को कलेक्ट करना। क्या है? Basic filtration unit collect nitrogenous waste as urine. बहुत बढ़िया। लास्ट डिफरेंस देखते हैं, exchange of O2 and CO2। Oxygen क्या करता है? ब्लड को देता है और ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड वापस लेता है, है ना। और ये क्या करता है? ये क्या करता है? ये ब्लड में से सारी इंप्योरिटीज को लेता है और जो प्योर ब्लड है उसको तो वापस भेज देता है और जो वेस्ट है उसको नीचे भेज देता है यूरिनरी ब्लैडर की तरफ, जो कि अपने यूरिन को स्टोर करती है। ठीक है, तो ये प्रोसीजर है, ये डिफरेंस है, वेरी इंपॉर्टेंट, इस पे भी स्टार मार्क कर लेंगे। ये डिफरेंस भी आपके पेपर के अंदर पूछा जा सकता है, तो पढ़ के आना, वेरी इंपॉर्टेंट। I guess इसके अंदर हमारी सारी चीजें कवर हो गई हैं। चलो बहुत बढ़िया, तेरह के तेरह सवाल निपटा दिए हैं एक सेशन के अंदर, वो भी कितने मिनट हुए हैं अभी? पच्चीस छब्बीस मिनट हुए हैं। बहुत बढ़िया, देख रहे हो कितनी जल्दी, कितनी जल्दी निपटा देते हैं हम, ऐसे ही आगे के चैप्टर्स भी निपटाते रहेंगे। अब आपको कमेंट क्या करना है, आपको मुझे बताना है नेक्स्ट चैप्टर कौन सा आपको पढ़ना है। दो चैप्टर की चॉइसेस आपको दे रहा हूं, एक चैप्टर है लाइट, या तो लाइट पढ़ा दूं मैं आपको, ठीक है, पहला ऑप्शन, या फिर मैं आपको इलेक्ट्रिसिटी के एक्सरसाइज क्वेश्चन करा दूं। तो लाइट के एक्सरसाइज क्वेश्चन या फिर इलेक्ट्रिसिटी के एक्सरसाइज क्वेश्चन, दोनों में से आपके पास चॉइस है। कमेंट में जो सबसे ज्यादा होगा वो आपका अगले चैप्टर इसके ऊपर यूट्यूब के ऊपर आ रहा होगा। ऑन दिस नोट शुक्रिया एवरीवन, अपने दोस्तों के साथ इस सेशन को शेयर कर देना। क्यों शेयर कर देना? क्योंकि देखो तुम दोस्त हो यार, उसके सुख में भी साथ रहो, दुख में भी साथ रहो, ठीक है। एक दोस्त ऐसा होना चाहिए जीवन में जो कि सुख दुख दोनों में साथ रहे ना, तो उसको ऐसी चीजें भी शेयर करो जिससे उसका भी फायदा हो, तुम्हारा भी फायदा हो, दोनों मिलकर टॉप करो। ऑन दिस नोट शुक्रिया एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। Take care, bye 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 bye. चलो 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 बाय।